जय हिंद। इंडियन डिफेंस क्षेत्र में काम करना अगर आपका सपना है तो सपने को साकार करने के लिए Indian military academy group C पदों पर दसवीं पास और ट्वेल्थ पास स्टूडेंट के लिए ऑल ओवर इंडिया पर एक वैकेंसी लेकर आपके सामने आया हूँ। बात करूँगा इसका नोटिफिकेशन की फुल डिटेल से।
FORM FILLUP कैसे कर लेना होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देना है, इन्वेलप कैसे फिलअप करके कैसे पोस्ट करना है और पोस्टल ऑर्डर किसको लगेगा और कैसे फिलअप करके आपको एप्लीकेशन के साथ भेजना है, सारी जानकारी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों चलते हैं नोटिफिकेशन की ओर।
तो दोस्तों पहली पार्ट में मैं आपकी इसका नोटिफिकेशन के बारे में प्रोवाइड करूंगा, तो दूसरी पार्ट में मैं इसका FORM FILLUP कैसे फिलअप करना है, कैसे पोस्ट करना है, सारे जानकारी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों अगर आप पहली बार इस FORM FILLUP GURUJI पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और आप हमारे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज से भी जुड़ सकते, ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते। किसी भी प्रॉब्लम है तो इस जगह आप हमें कमेंट करके आप आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो दोस्तों इस महीने में जो जो नोटिफिकेशन की FORM FILLUP हो रहा है इसके बारे में आपको जानना है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इसमें अगस्त की 2023 का जो वैकेंसी फुल नोटिफिकेशन समेत FORM FILLUP प्रोसीड्योर इस पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों चलते हैं नोटिफिकेशन की ओर। तो दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन आप देख रहे हैं Indian military academy Dehradun group C पदों पर यहाँ पर दसवीं पास की और ट्वेल्थ पास की जो नोटिफिकेशन निकला है उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जिसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर आपके जो जो पोस्ट यहाँ पर देखा गया है, यहाँ पर जैसे एमटी ड्राइवर ऑर्डिनरी ग्रेड के लिए लोअर डिविजनल पदों पर यहाँ पर वेरियस पदों पर यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन निकाली गई है। जैसे एमटीएस ड्राइवर पदों पर यहाँ पर टोटल पोस्ट सेवन है, यूआर के लिए फाइव, एससी के लिए दो और एसटी के लिए कोई सीट रिजर्व नहीं है। ओबीसी कैंडिडेट और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट यहाँ पर आप जनरल के माध्यम से FORM FILLUP कर पाएंगे। इसमें आपको क्वालिफिकेशन होना चाहिए, मैट्रिकुलेशन पास आउट होना चाहिए और must possess the civilian driving licence for heavy driving licence आपको होना चाहिए और दो ईयर का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए, तो ये आप आवेदन कर पाएंगे। इसके साथ आपको एक सीट रिजर्वेशन है ईएसएम कैंडिडेट के लिए। On this post duty is in shift wise आपका ड्यूटी रहने वाला है। उसके बाद अगर आप एलडीसी पदों पर आवेदन करना चाहते हो तो इसमें आपको टोटल तीन वैकेंसी है, जनरल के लिए एक और एससी कैंडिडेट के लिए दो, और बाकी सारे कैंडिडेट जनरल के माध्यम से आप आवेदन कर पाएंगे। इसमें FORM FILLUP करने के लिए आपको मिनिमम ट्वेल्व पास आउट आपको होना चाहिए और अगर आप इंग्लिश में टाइप करना चाहते हो तो थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट होना चाहिए और अगर आप हिंदी में टाइप करना चाहते हो तो थर्टी वर्ड पर मिनट होना चाहिए। और इसके साथ आपको क्वालिफिकेशन होना चाहिए कंप्यूटर नॉलेज में, इंक्लूडिंग एमएस ऑफिस। और यहाँ पर आपको टाइपिंग टेस्ट दिया लिया जाएगा जो आपको सिर्फ क्वालिफाई नेचर है। और एक सीट आपको वन सीट रिजर्व है ईएसएम कैंडिडेट के लिए। उसके अलावा यहाँ पर आपको कुक स्पेशल कैंडिडेट के लिए दो सीट रखा गया है। यहाँ पर आपको सिर्फ एक कैंडिडेट ईएसएम कैंडिडेट के लिए और एक कैंडिडेट अदर बैकवर्ड क्लास के लिए यहाँ पर आपको रखा गया है। इसमें FORM FILLUP करने के लिए आपको मैट्रिकुलेशन पास आउट होना चाहिए किसी भी बोर्ड से और मास्ट नॉलेज होना चाहिए इंडियन कुकिंग और प्रोफिशिएंसी इन ट्रेड में। उसके बाद वेटर पदों पर आपको सिर्फ एक वैकेंसी है, जो सिर्फ यहाँ पर आपको एसटी पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। मैट्रिकुलेशन पास आउट आपको होना चाहिए, वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको इस स्टेट में FORM FILLUP करने के लिए। उसके बाद ग्राउंड्समैन पदों पर यहाँ पर आपको एक सीट है जो सिर्फ जनरल कैंडिडेट के लिए। यहाँ पर सारे कैंडिडेट जनरल के माध्यम से FORM FILLUP कर पाएंगे। इसमें आवेदन करने के लिए आपको मैट्रिकुलेशन पास आउट होना चाहिए और आपको ड्यूटी ऑफ ग्राउंड्समैन में आपको कॉन्वर्सेशन में आपको नॉलेज होना चाहिए। एमटीएस चौकीदार पदों पर यहाँ पर सिर्फ एक वैकेंसी है जो सिर्फ यहाँ पर सीट आपके लिए रिजर्व रखा गया है। उसके बाद यहाँ पर FORM FILLUP करने के लिए आपको मैट्रिकुलेशन पास आउट आपको होना चाहिए और conservation of duties of respective trade में आपको वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको ग्राउंड्समैन एमटीएस पदों पर यहाँ पर एक एक सीट करके रखा गया है जो सीट आपको रिजर्व है। ग्रूम में आपको एक सीट रिजर्व है जो सारे कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। इसमें FORM FILLUP करने के लिए मैट्रिकुलेशन पास आउट आपको होना चाहिए और आपको नॉलेज होना चाहिए ग्रूम पदों पर। एमटीएस मैसेंजर पदों पर यहाँ पर आपका सीट रिजर्व है। उसके बाद यहाँ पर आपको इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपको मैट्रिकुलेशन पास आउट होना चाहिए और वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए। उसके अलावा यहाँ पर सारे जानकारी दिया गया, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन, एज लिमिट, यहाँ पर आपका एज लिमिट रखा गया है फॉर एमटीएस ड्राइवर के लिए 18 से 27 तक और नॉट लेस देन 18 से नीचे यहाँ पर आपको नहीं होना चाहिए। और अदर सारे जो पोस्ट है उनके लिए आपको 18 से 25 तक अगर आपका एज है तो आप आवेदन कर पाएंगे। एस सी एस टी कैंडिडेट के लिए प्लस फाइव आपको छूट मिलेगा, ओबीसी कैंडिडेट के लिए थ्री ईयर और एक सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए यहाँ पर आपको अलग से छूट रखा गया है और फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट के लिए टेन ईयर यहाँ पर आपको छूट मिलने वाला है। उसके अलावा आपको फीस की बात करें तो यहाँ पर आपको पोस्टल ऑर्डर में आपको फिफ्टी रुपीज़ का पोस्टल ऑर्डर देना होगा जो आपको जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर आपको देना होगा। और candidate belong to the S C, S T, O B C, physical handicap और एस एम डब्ल्यू कैंडिडेट के लिए और एक सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए बिल्कुल फ्री रखा गया है।
The application fees is non refundable, यानी आपको मुफ्त में बाद में आपको रिफंड नहीं किया जाएगा। इसके साथ आपको जो जो डॉक्यूमेंट्स देना पड़ेगा यहाँ पर आपको विस्तार से प्रोवाइड किया गया है, जैसे फोटोग्राफ देना पड़ेगा, लाइट कलर शिफ्ट और स्वीट और लाइट कलर बैकग्राउंड के साथ, not more than three month letter आपको होना नहीं चाहिए और to be post on space e mark और एप्लीकेशन फॉर्मेट में होना चाहिए और ड्यूली सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए ऑन फ्रंट साइड पे। उसके बाद आपको क्रूशियल डेट बताया गया है, इसके अंदर आपको FORM FILLUP कर लेना होगा। तो इसका डेट है सेकेंड सितंबर से 2023 से 16 अक्टूबर 2023, इसके अंदर आपको FORM FILLUP कर लेना होगा और 45 डेज के अंदर आपको इसके अंदर कर लेना होगा। जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ और रोजगार समाचार में निकलेगा उसके से काउंट होने वाला है। उसके बाद स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन यानी सिलेबस के बारे में बताया गया है। आपका सिलेबस रहेगा paper one, paper two, paper three और पेपर फोर में। पेपर वन में आपको general intelligence, general awareness, general English और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड में यहाँ पर आपको क्वेश्चन रहेगा। टोटल आपको 150 का क्वेश्चन रहेगा, दो घंटे के अंदर आपको टाइम दिया जाएगा और इसके आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ले जाना होगा। और एलडीसी पोस्ट पर आपको 12 बेसिस पर एग्जाम होने वाला है और सारे पोस्ट आपका मैट्रिकुलेशन पोस्ट के अकॉर्डिंग आपको होने वाला है। इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में आपका क्वेश्चन रहेगा। Skill test lower division clerk के लिए और सारे जो कैंडिडेट है उनको लिया जा सकता है। और लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए आपको सिर्फ क्वालिफाई नेचर होना चाहिए, जिसमें आपको mat M X scale, Word, power point और अकाउंट में आपको क्षमता होना दिखाना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यहाँ पर बताया गया कैंडिडेट को, यहाँ पर आप चाहे तो पढ़ सकते हो। एनेक्सर वन आपको एक सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए देना होगा, एनेक्सर टू ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर आप देंगे। अगर आप एस सी कैंडिडेट है, अगर आप सीट रिजर्वेशन है तो यहाँ पर आप दे सकते हो। तो दोस्तों ये थी नोटिफिकेशन की फुल डिटेल्स। अब आपको FORM FILLUP कैसे करना है उसके बारे में मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों FORM FILLUP करने के लिए पहले ये एप्लीकेशन फॉर्मेट आपको प्रिंट करना पड़ेगा ए फोर साइज पेज में, जिसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे, नहीं तो आप हमारे टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा। तो ये पेज आपको प्रिंट करना मैंडेटरी है। अगर आप एक सर्विसमैन कैंडिडेट है, अगर आप ओबीसी कैंडिडेट है तो पेज नंबर टू आपको प्रिंट करना मास्ट है। तो यहाँ पर आपके हिसाब से आप प्रिंट करेंगे, लेकिन एक पेज आपको प्रिंट कराना सबके लिए मैंडेटरी होगा।